Hello student, how are you? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो आज से हम class ninth ICSE Selina concise physics के एक्सरसाइज टू ए के न्यूमेरिकल नंबर वन से आपको बताएंगे। ओके बेटा, देखिए क्या कह रहा है। चैप्टर का नाम है मोशन इन वन डायमेंशन, ये सब तो आपने पढ़ ही लिया होगा अब तक, ठीक है। देखो क्या है आपका फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, the speed of a car is 72 kilometre per hour, express it in metre per second. आपकी कार की स्पीड जो है वो किलोमीटर पर आवर में आपको दी हुई है, मीटर पर सेकंड में आपको एक्सप्रेस करनी है, ठीक है। बहुत आसान क्वेश्चन है, देखो सोल्यूशन। पहले तो मैं आपको इसका प्रॉपर फुल फ्लेज तरीका बताऊंगा, उसके बाद हम इसको शॉर्ट ट्रिक के जरिए भी जानेंगे। शॉर्ट ट्रिक जाहिर सी बात है फिजिक्स के न्यूमेरिकल में काम आएगी आपको, ठीक है। देखो चलो, सबसे पहले मैं बात करता हूँ वन किलोमीटर पर आवर की, वन किलोमीटर पर आवर की, ठीक है, समझना। अगर किलोमीटर को हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो एक हज़ार से मल्टीप्लाई करेंगे, ये तो आप जानते होंगे क्योंकि एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होते हैं। अच्छा, किलोमीटर को अगर मीटर में कन्वर्ट किया तो वन इंटू में वन थाउजेंड कर दिया, ये स्लैश का मतलब अपॉन होता है। अब आवर आ गया, ठीक है। आवर को अगर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो कैसे करेंगे बेटा, समझो जरा सा। एक आवर में होते हैं साठ मिनट, सिक्सटी मिनट, और एक मिनट में होते हैं सिक्सटी सेकेंड। तो एक आवर में सेकंड कितने हो जाएंगे, सिक्सटी को सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ पे आंसर कितना आएगा देखो, हो जाएगा वन थाउजेंड। वन को अगर वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करोगे तो वन थाउजेंड ही आएगा, अपॉन में सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, दो जीरो लिखे हैं, दो जीरो लिख देंगे, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेंगे, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हो गया, टू फाइव ज़ा टेन, टू एट्टीन ज़ा थर्टी सिक्स, आंसर कितना आ गया फाइव अपॉन में एट्टीन। यानी एक किलोमीटर पर आवर में कितने मीटर पर सेकेंड होंगे, फाइव अपॉन में एट्टीन मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अगर एक किलोमीटर पर आवर में फाइव अपॉन में एट्टीन मीटर पर सेकेंड होंगे तो 72 किलोमीटर पर आवर में कितने होंगे, 72 को हम मल्टीप्लाई कर देंगे फाइव अपॉन एट्टीन से, ठीक है। ये सिंपल सा तरीका है कि जब भी आप किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना चाहते हो, सीधा सीधा फाइव अपॉन एट्टीन से मल्टीप्लाई कर दोगे। तरीका मैंने आपको पूरा बता दिया है। और अगर ऐसा नहीं करना चाहते, फुल फ्लेज तरीका करना चाहते हो तो ऐसा ही करोगे, 72 इंटू में थाउजेंड अपॉन में three six double zero. Clear है बेटा अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है? ओके चलो कर लेते हैं।
आपने 72 लिखा, इंटू किया। किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना था बेटा, कैसे करोगे? फाइव अपॉन में एटीन कर दोगे। ओके, समझ में आया बेटा अच्छे से आपको? एटीन वन जा एटीन, एटीन फोर जा सेवेंटी टू, ठीक है। उसके बाद क्या करोगे, फोर को फाइव से मल्टीप्लाई कर दोगे, आंसर कितना आ जाएगा, ट्वेंटी आ जाएगा, साथ में मीटर पर सेकेंड। क्लियर है? इसी का आपको मैं उल्टा भी बताता हूं। अगर मीटर पर सेकेंड दिया है तो इसको किलोमीटर पर आवर में कैसे कन्वर्ट करोगे, देखो जरा कैसे करोगे। वन मीटर पर सेकेंड दिया हुआ है, समझना, इसको किलोमीटर पर आवर में आप कैसे कन्वर्ट करोगे, समझो मेरी बात अच्छे से। ओके, देखो वन लिखा इनटू में, मीटर को बेटा किलोमीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करोगे आप, मीटर को किलोमीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करोगे, वन अपॉन में थाउजेंड कर दोगे। ये चीज समझ में आई आपको कि नहीं, पहले ये बताओ बेटा। एक मीटर में, एक किलोमीटर में होते हैं एक हजार मीटर, मैं ऊपर आपको बता देता हूं, एक किलोमीटर में होते हैं एक हजार मीटर। तो बेटा एक मीटर में कितने किलोमीटर होंगे, थाउजेंड को किलोमीटर के अपॉन में ले आओ, वन अपॉन में थाउजेंड किलोमीटर, ठीक है ना। इसको जाके इसके अपॉन में भेज दिया वन किलोमीटर के। तो एक मीटर में बेटा कितने किलोमीटर होंगे, वन अपॉन में थाउजेंड लिख दिया आपने। ओके, इनटू में, इनटू में, समझो मेरी बात, इनटू में। ओके, इसके बाद समझिएगा बेटा, सेकंड लिखा है ये, ये क्या लिखा है बेटा, ये सेकंड लिखा है, वो भी अपॉन में सेकंड लिखा है, समझो मेरी बात। यानी जो भी चीजें होंगी वो वन अपॉन में करके होंगी। सेकंड को आवर में कन्वर्ट करना है, अब समझो सेकंड को आवर में कन्वर्ट करना है, कैसे करोगे पहले ये समझो आप। तो जाहिर सी बात है वन अप के अपॉन में करके करेंगे। देख लो मैं बता दे रहा हूं आपको, ये चीज मैं आपको थोड़ा नीचे समझाता हूं कि बेटा अगर एक आवर में three six double zero second होते हैं, अभी मैंने आपको बताया था कि सिक्सटी को सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री सिक्स डबल जीरो आ जाएगा। तो एक सेकंड में कितने आवर हो जाएंगे, एक सेकंड में कितने आवर हो जाएंगे, थ्री सिक्स डबल जीरो को इसके अपॉन में भेज दोगे, ठीक है। तो वन अपॉन में three six double zero hour. Clear है, समझ में आया? यहां पे उठा के ये चीज पुट कर दो, वन अपॉन में three six double zero, three six double zero यहां इधर शिफ्ट हो जाएगा, तो ये आंसर कितना आएगा, हो जाएगा three six double zero upon में वन थाउजेंड, ठीक है। बाकी हर जगह तो वन वन है, उसकी कोई अहमियत तो है नहीं, क्योंकि जाहिर सी बात है जब ये थ्री सिक्स डबल जीरो ऊपर जाएगा तो वन इंटू में वन इंटू में वन इंटू में थ्री सिक्स डबल जीरो, तो पलट के थ्री सिक्स डबल जीरो ही आएगा। और नीचे वाला एक हज़ार को अगर एक से मल्टीप्लाई कर दोगे तो पलट के एक हज़ार आ जाएगा, ठीक है। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हो गया, टू एट्टीन से थर्टी सिक्स हो जाएगा, टू फाइव से टेन हो जाएगा। आंसर कितना आएगा, एट्टीन अपॉन में फाइव किलोमीटर पर आवर।
ठीक है, यानी एक मीटर पर सेकंड में कितने किलोमीटर पर आवर होते हैं? एटीन अपॉन में फाइव किलोमीटर पर आवर। ठीक है, समझो अगर अब सीधा सीधा है, कॉन्सेप्ट है, ट्रिक है। ट्रिक क्या है यहाँ पे लिख देता हूँ, ट्रिक को समराइज भी कर देता हूँ, आपको ज़्यादा रटने की भी ज़रूरत नहीं है। किलोमीटर पर आवर आपको दिया हुआ है, मीटर पर सेकंड में पूछ रहा है, तो फाइव अपॉन एटीन से क्या करोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे। वन किलोमीटर अगर पर आवर आपको दिया हुआ है और मीटर पर सेकंड में आपसे पूछ रहा है तो मल्टीप्लाई कर दोगे फाइव अपॉन में एट्टीन से। और अगर इसी का उल्टा दिया हुआ है, यानी मान लीजिए आपको मीटर पर सेकंड दिया हुआ है, ये वन मत लिखिए, सी मीटर पर सेकंड लिखिए, मीटर पर सेकंड अगर दिया है उसको अगर आपको किलोमीटर पर आवर में ले जाना है तो किससे मल्टीप्लाई करोगे, एट्टीन अपॉन में फाइव से। क्लियर है बेटा, अच्छे से समझ में आया? अब देखो इसको आपको रटना भी नहीं है। किलोमीटर बड़ा होता है और मीटर छोटा होता है, ये तो जानते हो ना, तो न्यूमरेटर में छोटी गिनती रहेगी ऐसे केस में, यानी फाइव अपॉन में एट्टीन हो जाएगा। ठीक है, इधर देखो मीटर छोटा होता है, किलोमीटर बड़ा होता है, तो न्यूमरेटर में क्या रहेगी, बड़ी गिनती रहेगी एट्टीन। ठीक है, इस तरीके से आप इसको क्या कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। ठीक है, अपने दिमाग में बैठा सकते हैं। ओके, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब आपका आसानी से हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी आपको। देखो यहाँ पे क्या दिया है, 15 मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना है। कर लेंगे बेटा, बहुत आसान क्वेश्चन है। देखो कैसे करेंगे, समझो थोड़ा सा। अभी मैंने आपको बताया कि जब भी आप, समझो मेरी बात, कि जब भी आप मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करोगे 18 अपॉन फाइव से मल्टीप्लाई कर दोगे, क्योंकि छोटे से बड़े में जा रहे हैं तो न्यूमरेटर में क्या रहेगी, बड़ी गिनती रहेगी, तो 18 अपॉन में फाइव कर दिया। फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, थ्री को 18 से मल्टीप्लाई कर दोगे, आंसर कितना आ जाएगा, 54 आ जाएगा, 54 किलोमीटर पर आवर। क्लियर है बेटा, अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, समझिएगा थोड़ा सा। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, कह रहा write each of the following in metre per second. बहुत आसान क्वेश्चन है। देखो फर्स्ट पार्ट कैसे करेंगे, देखो 10 किलोमीटर पर आवर है, किलोमीटर से हम मीटर में जा रहे हैं, यानी छोटी तरफ जा रहे हैं, बड़े से छोटे में, तो ऊपर छोटी गिनती रहेगी, तो 5 अपॉन में 18 कर दिया। ठीक है, इसको आपको थोड़ा सॉल्व करना पड़ेगा, तो सॉल्व कर लेंगे, क्या दिक्कत वाली बात है। ठीक है, देखो टू फाइव ज़ा टू नाइन ज़ा कितना हो जाएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव अपॉन में नाइन। ठीक है, इसको साइड में डिवाइड कर लेते हैं ट्वेंटी फाइव को नाइन से। देखो क्या आएगा, नाइन टू ज़ा एट्टीन आ गया बेटा, पॉइंट लगाया जीरो बढ़ा देंगे। ठीक है, नाइन सेवन ज़ा कितना हो जाएगा, सिक्सटी थ्री हो जाएगा।
ठीक है, ये कितना बचेगा? सेवन बचा, सेवन बचा ना, पॉइंट लगा जीरो बढ़ा देंगे, फिर आपका कितना आ जाएगा, फिर नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री हो जाएगा, फिर सेवन बचेगा, पॉइंट लगा है जीरो बढ़ा देंगे, फिर सेवन बाद में चला जाएगा सिक्सटी थ्री, ऐसे ही ये चलता चला जाएगा। ठीक है, तो आपका आंसर कितना आ गया, two point seven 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 metre per second. अब देखो यहाँ पे जो आपकी बुक में आंसर दिया है वहां पे राउंड ऑफ अप्रोक्सीमेशन का कॉन्सेप्ट इस्तेमाल कर लिया है। अगर आपकी तीसरी डेसिमल फाइव या फाइव से बड़ी हो तो जो दूसरा डेसिमल प्लेस है उसमें आप वन ऐड कर देते हो। यहाँ पे थर्ड डेसिमल क्या है, डेसिमल का थर्ड नंबर क्या है, सेवन है, यानी फाइव से बड़ा है, तो जो सेकंड डेसिमल का आपका नंबर है उसमें आप वन को ऐड कर दोगे। क्लियर है बेटा? तो आंसर कितना आएगा, two point seven eight metre per second. Clear है? वैसे ही ये वाला भी कर लेंगे, ये भी आसान है। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे समझना, किलोमीटर पर मिनट है, किलोमीटर पर आवर नहीं है। आवर होगा तो आसानी रहेगी, यहाँ पे पर मिनट है, ये समझना आप। तो यानी इसको आप थोड़ा सा ट्रेडिशनल मेथड से करोगे, ठीक है, इसको भी कर लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एट्टीन है, किलोमीटर को मीटर में ले जाएंगे तो क्या करेंगे, एक हज़ार से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्लियर है? मिनट है, मिनट को सेकंड में ले जाएंगे तो सीधे सीधा क्या करेंगे, सिक्सटी लिख देंगे अपॉन में करके, क्योंकि यहाँ पे अपॉन में है। मिनट की पावर माइनस वन का मतलब है कि किलोमीटर पर मिनट, मिनट की पावर माइनस वन का मतलब यही है कि किलोमीटर पर मिनट की बात कर रहा है। मिनट से सेकंड में जाना था तो सिक्सटी लिख दिया आपने सीधा सीधा, जीरो से जीरो कैंसिल आउट हुआ, सिक्स वन ज़ा सिक्स थ्री ज़ा एट्टीन, थ्री को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दोगे आंसर कितना आ जाएगा, three hundred metre per second. Clear है बेटा अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। ओके स्टूडेंट, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस वीडियो को उन बच्चों तक ज़रूर पहुंचाएं जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। Thank you.